तो आज हमारे पास एक क्वेस्चन है यह क्वेस्चन जैमें इस 2023 का क्वेस्चन है यह क्वेस्चन आया हुआ है अप्रील 6 के फर्स सिप्ट वाले पेपर में यह क्वेस्चन क्या कह रहा है कि वैल्व अ लॉक के फॉर द एक्ट्रियेक्शन ए 2b 298 Kelvin is और आपको नेरे स्टेंटीजर बताना है गिवन क्या क्या है हमको स्टेंडर इंथालपी चेंज गिवन है इस माइनस 54.07 कीलो जूल पर मोल है और हमको स्टेंडर्ड इंट्रॉपी चेंज दिया हुआ है इस 10 जूल पर मोल पर केल्विन है बाकी हमको क्या दिया हुआ है कि आपको जो इसका multiplication है वो इतना आपको लेना है ठीक है चले ध्यान दीजिए लॉट के निकालने के लिए पहले हमारे पास क्या होना चाहिए डेल्टा जी नौट तो डेल्टा जी नौट इस इक्वला क्या होता है How? Because delta Z0 is equal to minus of 2.303RT log of k. So, यह log के आपको निगालना है. ठीक है? तो यह दो equation यूज होंगी. और दो equation यूज करके आपको simply calculate कर देना है कि लोग के क्या होगा? यह formula based question है. ऐसा ही question, exactly same question. डेटा अलग-अलग है. यह आया हुआ है 2024 में. चलिए ध्यान दीजिए, तो पहले हम delta Z0 calculate करेंगे. तो delta Z0 is equal to delta H0 की value given है. कितना given है? minus 54.07 into 10 to the power 3. kilo-zool में है तो 10 to the power 3. and minus of T कितना दिया हुआ? 298 into delta H0 कितना है? 10. अब आप इसको simplify करेंगे. then you are going to get what? 5,4,0,7,0 minus of 298,0 and further you are going to get minus of 5,7,0,5,0. इतना Joule. तो एक बार अगर delta Z0 आगया, then we can calculate what? log K. तो delta Z0 is equal to minus of 2.303. R की value कितनी है? that is 8.314. 8.314 into temperature कितना है? 298 Kelvin log K. अब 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 दल्टा Z0 की value पूट करिये हैं यहां पर that is minus of 5,7,0,5,0 is equals to minus of 2.303 into 8.314 into 298 times log K. अब ध्यान दीजिए, important बात किया है यहां पर, कि यह जो value है, यह हमको given है, और यह कितना है? 5,7,0,5. तो minus से minus cancel हो गया, दुनों साइड माइनस है, तो 5,7,0,5,0 is equals to 5,7,0,5 times log K. So, log K is equals to 5,7,0,5,0 divided by 5,7,0,5 and we are going to get 10. So, log K is equals to 10, right? So, the answer is going to be 10. The answer is going to be 10, okay? So, hope you got the answer. Thanks for watching and have a good day.